Hello and welcome friends, Microsoft Excel सिखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो Microsoft Excel की है करेंगे क्या आज के इस वीडियो में, देखिए, यहाँ पर एक shortcut key होती है उस shortcut key के बारे में बताता हूँ, देखिए, यह जो border लगा हूँ पार्ट है इसको हमको merge करना है, एक ही में merge करना है, तो merge करने के लिए हम home tap पे जाते हैं और यहाँ merge and center option दिया होता है, यहाँ से जाके हम merge and center करेंगे, तो यह merge हो जाएगा लेकिन हमें इसके through इसको merge करना नहीं है, हमें shortcut key के through इसको merge करना है तो वो shortcut key क्या हो सकती है, आज इसी की बात हम करेंगे, तो एक बार वो shortcut key में आपको बता देता हूँ तो चलिए देखिए, इसको selection में ले लेते हैं, और अब आपको अपने keyboard से press करना है अल्ट, H, M, और C, आपको keyboard से press करना है, अल्ट, H, M, C, तो जैसे ही मैंने प्रेस किया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि यह आपने आप automatically merge हो चुका है ठीक है, यह देख सकते हैं, तो I hope कि यह वीडियो अच्छे लगेगी आपको, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, तो उसे share करें, thank you for watching this video